उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता उपेंद्र शुक्ला का निधन हो गया है। हार्ट अटैक की वजह से हुआ है रविवार को, और वो गोरखपुर में ही थे। उपेंद्र शुक्ला बड़े नेता रहे हैं भाजपा के, गोरखपुर के पार्टी के जिला अध्यक्ष रहे हैं। उस दौरान जब राजनाथ सिंह की सरकार होती थी उत्तर प्रदेश में, लेकिन उपेंद्र शुक्ला को लोग चर्चा में कम जानते थे। उनके चर्चा में आने का बड़ा कारण जो बना वो बना 2018 का लोकसभा का उपचुनाव, जहां से ravi kishan ने 2019 का चुनाव जीता और भारतीय जनता पार्टी के लगातार हो रही जीत में एक बार जब ब्रेक लगा तो वह समय था 2018, और जिसमें upendra dutt shukla भाजपा की तरफ से प्रत्याशी थे। उस बार भले भाजपा नहीं जीत पाई, लेकिन उपेंद्र शुक्ला उत्तर प्रदेश के बाहर भी चर्चा में आ गए। ravi kishan ने आज उनके निधन पर लिखा है, पूर्वांचल के कद्दावर नेता भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष प्रखर वक्ता उपेंद्र शुक्ला के निधन पर स्तब्ध हूं। ईश्वर दिवंगत आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान दे। सीएम योगी की तरफ से ट्वीट आया है, भाजपा के वरिष्ठ नेता उपेंद्र शुक्ला के असामयिक निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। उपेंद्र शुक्ला के बारे में जरा आज आपको हम बताना चाहते हैं कि उपेंद्र शुक्ला आखिर क्या थे, कहाँ से इनकी भूमिका है। इनके बारे में कम चर्चाएं होती हैं, लेकिन यही बड़ी बात है कि ये yogi adityanath के दोस्त बताए जाते हैं। गोरखपुर में इन्हें yogi adityanath का उत्तराधिकारी भाजपा मानती रही है। उपेंद्र शुक्ल के निधन के बाद सीधी बात आ जा रही है मुख्यमंत्री yogi adityanath के पास। yogi adityanath के पिता का पिछले दिनों निधन हो जाता है, ये वहां नहीं जा पाते हैं। लेकिन आज जब इनके दोस्त, जिसको दोस्त बताया जा रहा है उपेंद्र शुक्ला को, क्या उनके निधन पर वहां जा पाएंगे? क्योंकि गोरखपुर से इन दोनों नेताओं का बड़ा लगाव रहा है। अब जरा जान जाते हैं 2018 में जब उपेंद्र शुक्ला को हार मिली थी तो वह क्या पूरा दौर था। दरअसल समाजवादी पार्टी वहां पर गठबंधन के हिसाब से अपने प्रत्याशी को उतारा था। प्रवीण निषाद वहां से चुनाव में उतरे और उपेंद्र शुक्ला हार गए थे। उस वक्त एसपी के प्रवीण निषाद को कुल 4,56,513 वोट मिले थे, जबकि दूसरे नंबर पर रहे bjp के उम्मीदवार उपेंद्र शुक्ल को कुल 4,34,632 वोट मिले थे। एसपी के उम्मीदवार प्रवीण निषाद ने bjp के upendra dutt shukla को 21,881 मतों से हरा दिया था। और लोग कहने लगे थे कि लगता है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से अब yogi adityanath का मामला खत्म हो गया है। लेकिन फिर दौर आया 2019 का और यहाँ पर बड़ा उलटफेर हुआ। yogi adityanath वहां से चुनाव नहीं लड़े, लेकिन ravi kishan वहां से चुनाव लड़ते हैं और उन्हें जीत मिलती है। उपेंद्र शुक्ला का चर्चा में आने का जो बड़ा कारण था वो यही 2018 का चुनाव। बड़ी खबर यही है कि उपेंद्र शुक्ला का निधन हो गया है और yogi adityanath के दोस्त थे। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।